करना है कि यहां पे आपको चेक करना है कि इसका जो इसका जो कम्मिनिकेशन एड्रेस है और रेट वो 187.5 KPBS है इसका इसका अडरस ही 2E रहेगा इसके बाद आप जब इसकी वो करेंगे ना पीजी पीची इंटरफेस पीजी इंटरफेस में भी आपको जाते चीज़े चेक करने हैं यहां बताएंगा और यह बॉट्रेट बता रहें इसके आपको चेक करना है यह मैश करना चाहिए इससे पीजी का मैं दिखा रहे था पहले वहां पर आपको नोड रीट करना है कितने नोड है कितना नोड करनेक्टेड अभी हमारे पास इससे सिंपल एक पी एंशी लियाज एक लिए नोड लगागा है यह दो नोड आ गया एक यह आपके पास बता रहा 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 वरन अटो यह निकिए बन आपका एक PLC हो गया और एक आपका PC हो गया है अब इसको के करना है अब इसकी प्रोपर्टीज में जाना है अगर आपके पास गॉर्ट सेट नहीं है ट्रास्मिशन रेट तो यहां सब्सक्राइब करना हो इसे पहले है डिफॉल्ट में यह था आपना में 1.5 MBPS रखके है यह वही होना चाहिए जो PLC का है इसको किया एक इसको किया किया इसके बाद आगे सारी व्लॉग्स के आप इसके को इसको कॉम्पाइल कर लिए वहां तो दिखा देगा किम्पाइल है ठीक है बना दाउन्डोड करते बाग के डिके डिफॉल्ड नोड़ अदर नू बता रहे है अब नोड़ जिब करेंगे तो वहां पर जो MPI डॉक्टर उसकी आप करेक्टिवीटी भी देखना कि बोल जाना शूर करेंगा कि डाउन्डोडिंग आपर देखाऊ कि कि अनुक्र आप एक प्रिंग डिफॉल्ड इस पोलोड इस टर्रूड इस अब तर्यूर्ट करते पिर अद्यूर्ट इस जान्टिवीटी एक शीपी अप्रिंग करना फिर आपि वो सेट हो जाए इस अब आप है स्थैंड मोट पी चलाएगा है